यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृता। धर्म संस्थापनार्थाय सम्भवामि सङ्गं युगे। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए। ब्रह्मा तन आधार ले सच्ची सच्ची गीता सुनाए। निराकार शिव है आए, गीता का ज्ञान सुनाए।
शांति, ओम शांति। श्रीमद् भगवत गीता के आज चौथे अध्याय में हम आगे देखेंगे। तीसरे अध्याय तक जो हमने बातें सुनी कि भगवान ने यज्ञ की स्थापना की और प्रजापिता ब्रह्मा के द्वारा उन्होंने यज्ञ को वृद्धि हो ऐसा वरदान दिया। साथ ही अर्जुन के अनेक प्रश्न थे कि संसार में पाप क्यों होते हैं, उसके ऊपर भी बहुत सुंदर बात कही कि रजोगुण से उत्पन्न काम और क्रोध के कारण ही मनुष्य पाप का आचरण करते हैं। और इसीलिए तुम अपनी इंद्रियों को डिसिप्लिन करो। जितना कर्मेंद्रिय को डिसिप्लिन करेंगे तो मन वश में होगा।
और तीसरे अध्याय के अंत में अर्जुन का जो लास्ट प्रश्न था कि क्या इतना इजी है मन को डिसिप्लिन करना, तब भगवान ने कितनी सुंदर बात बताई कि आत्मा बलवान है और बुद्धि के द्वारा, क्योंकि बुद्धि लगाम है, तो बुद्धि के द्वारा मन रूपी घोड़े को वश करना सहज हो जाएगा और उसके लिए कर्मेंद्रिय को डिसिप्लिन करने की आवश्यकता है। तो ये बात हम सभी ने तीसरे अध्याय में समझी। प्रथम अध्याय तो अर्जुन का विषाद योग था और विषाद के बाद जैसे ही उसने विश्वास रखा ईश्वर में, तब फिर दूसरे अध्याय में भगवान ने आत्मा का ज्ञान दिया, आत्मा के स्वधर्म का परिचय कराया और स्वधर्म के आधार पर कर्म करने की प्रेरणा दी। आज चौथे अध्याय में भगवान ज्ञान कर्म संन्यास योग के विषय में बताते हैं और कहते हैं कि हे अर्जुन, आत्मा परमात्मा तथा इन दोनों के दोनों से संबंधित दिव्य ज्ञान का कार्य है शुद्ध करना। ऐसा दिव्य ज्ञान कर्म योग का फल है। अर्थात दिव्य ज्ञान की प्राप्ति तब होती है जब व्यक्ति यथार्थ कर्म योग का आचरण करने का सोचता है। इस अध्याय में परमात्मा गीता के प्राचीन इतिहास, इस भौतिक जगत में बारंबार अपने अवतरण की महत्ता और सतगुरु के पास जाने की आवश्यकता का उपदेश देते हैं। उसमें प्रथम श्लोक से लेकर अठारहवें श्लोक तक सगुण भगवान का प्रभाव और कर्म योग का विषय, ज्ञान सूर्य इस अविनाशी योग को कल्प के आरंभ में विवश मनुष्य को कहते हैं। उन्नीसवें श्लोक से लेकर तेईसवें श्लोक तक योगी महात्मा पुरुषों के आचरण और उसकी महिमा बताई है। चौबीसवें श्लोक से लेकर बत्तीसवें श्लोक तक फल सहित भिन्न भिन्न यज्ञों का कथन किया गया है और तैतीसवें श्लोक से लेकर बयालीसवें श्लोक तक ज्ञान की महिमा बताई है।
और इस अध्याय के आरंभ में अर्जुन का पुनः प्रश्न भगवान को होता है और वो प्रश्न है कि हे प्रभु, ये ज्ञान आपने सबसे पहले किसको दिया था? हाँ? जैसे अर्जुन की जिज्ञासा है, हम सबके मन में भी आती है, तो भगवान से वो प्रश्न करता है कि आपने सबसे पहले ये ज्ञान किसको दिया? तो भगवान कहते हैं, इस अविनाशी योग को कल्प के आदि में मैंने सूर्य से कहा। सूर्य को, सूर्य से मनु को यही गीता ज्ञान प्राप्त हुआ। मनु ने अपनी स्मृति में संजोया, सूर्य को दिया, सूर्य से मनु, मनु माना चंद्रमा, चंद्रमा को मनु कहते हैं। तो मनु को ये गीता ज्ञान प्राप्त हुआ। मनु ने उसकी स्मृति में संजोया, अपने स्मृति में उसको रखा और मनु से इक्ष्वाकु को मिला, जिसे राज ऋषियों ने जाना, किंतु इस महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण काल में वह लुप्त हो गया, ये सारा ज्ञान लुप्त हो गया। अब सोचने की बात है कि गीता ज्ञान की आवश्यकता किसको है? क्या सूर्य को गीता ज्ञान की आवश्यकता है जो उसको सुनाया? अच्छा, सूर्य ने फिर मनु को यानी चंद्रमा को सुनाया। क्या चंद्रमा को गीता ज्ञान की आवश्यकता थी? आवश्यकता तो इंसानों को है, और इसीलिए जब इंसानों की इसकी आवश्यकता है तो सूर्य को या चंद्र को सुनाने की जरूरत ही क्या है? लेकिन यहाँ एक बहुत सुंदर बात है, जैसे कहा कि कभी भी आप देखो, बचपन में आप सभी ने भी एक स्कूल में खेल किया होगा जिसको कहा जाता है चाइनीज विस्पर्स। और चाइनीज विस्पर्स उसको कहा जाता है कि सारे बच्चों को एक गोलाकार में खड़ा किया जाता है और जो है एक व्यक्ति, एक बच्चे के कान में कोई बात कही जाती है और बात कहने के बाद जो है फिर उसको दूसरे के कान में सुनानी है, तीसरे के कान में सुनानी है, चौथे के कान में सुनानी है, और लास्ट बच्चे तक जब वो बात आती है तो कंप्लीटली चेंज हो जाती है।
ठीक इसी तरह ये गीता ज्ञान भगवान ने पाँच हज़ार साल पहले दिया अर्जुन को, जिसको उस समय वेद व्यास जी ने सुना, वेद व्यास जी ने लिखाया गणेश जी को, और इस तरह से पूरा महाभारत और गीता का सत्य सार तैयार हुआ। उसके बाद कितनी बार इंटरप्रिटेशन हुए, कितने लोगों से वो गीता क्रॉस होते होते, इंटरप्रेट होते होते आज हमारे पास जो है, क्या उसमें कुछ शब्द लुप्त हुए होंगे या नहीं हुए होंगे? कुछ चेंजेस आए होंगे या नहीं आए होंगे? अवश्य आए होंगे। तो कहते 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 ये कुछ चीज़ें उसमें लुप्त भी हो जाती है। तो वास्तव में सूर्य को कहने की ज़रूरत नहीं, लेकिन भाव यहाँ यही था कि कल्प के आरंभ में भगवान ने ये गीता का ज्ञान स्वयं प्रकाशित आत्माओं को कहा, अर्थात जो सूर्यवंशी आत्माएँ थी उनको कहा, सूर्य को नहीं कहा, सूर्यवंशी आत्माओं को कहा। सूर्यवंशी आत्माओं से फिर चंद्रवंशी आत्माओं को ये पास हुआ, अर्थात के मनु ने उसको समझा जाना, मनु को ये ज्ञान प्राप्त हुआ और मनु यानी चंद्रवंशी आत्माओं ने उसको जाना। फिर धीरे धीरे वहाँ से इक्ष्वाकु को मिला, इक्ष्वाकु यानी द्वापर युगी आत्माओं को भी ये मिला ज्ञान, यानी कैसे ट्रांसेंड होता है। और उसके बाद धीरे धीरे राज ऋषियों ने जाना, राज ऋषियों ने जाना यानी कलयुग के आरंभ तक भी आया ये ज्ञान। और जहाँ मनुष्य विवश, विवश उसको कहते हैं जो संस्कार रहित है, तो जब मनुष्य विवशवान हो जाता है यानी संस्कार रहित हो जाता है, उस अवस्था तक पहुँचा, लेकिन क्योंकि वो संस्कार रहित हो गया, उनको इंस्टेंट फल चाहिए हर चीज का। कलयुग में मनुष्य को हर बात में इंस्टेंट फल चाहिए, तो इंस्टेंट फल कहाँ से मिलेगा? मेहनत नहीं करना चाहते हैं, पुरुषार्थ नहीं करना चाहते हैं, तो रिद्धि सिद्धियों का संचार होता है। और ये रिद्धि सिद्धियों का संचार जब हुआ, जिसके प्रभाव के कारण ये ज्ञान लुप्त हो गया। लोगों को ज्ञान नहीं चाहिए, पुरुषार्थ नहीं करना है, इंस्टेंट फल चाहिए, तो इसीलिए उन्होंने रिद्धि सिद्धियों को अपनाया और ऐसे समय में ये ज्ञान लुप्त हो जाता है। भगवान कहते अब ये वही पुराना योग आज मैंने तुझको फिर से कहा जिससे सर्व को प्राप्त होगा। यानी कितना एक्यूरेट इसमें बताया है, लेकिन सिर्फ शब्दों में थोड़ा चेंज आ गया। सूर्यवंशी के बदले सूर्य को कहा कहा कह दिया, मनु को मिला यानी चंद्रवंशियों को मिला, राज ऋषियों तक आया यानी द्वापर से लेकर कलयुग तक भी ये ट्रांसेंड होता है। लेकिन कलयुग में क्योंकि लोगों को ज्ञान नहीं चाहिए, लोगों को इंस्टेंट फल चाहिए, तो इसीलिए ये ज्ञान लुप्त हो जाता है। भगवान कहते हैं आज मैंने फिर से यही ज्ञान तुम्हें वापस दिया और जिससे अनेक आत्माओं को भी प्राप्त होगा तुम्हारे द्वारा। उसके बाद भगवान ने बहुत सुंदर बात आगे अर्जुन को कही। अर्जुन का दोबारा प्रश्न उत्पन्न होता है मन के अंदर, और जब कहा कि मैंने सूर्य को कहा, सूर्य से चंद्र को मिला, तब फिर भगवान को के सामने अर्जुन का दूसरा प्रश्न आता है जो हमारे मन में भी आ सकता है कि क्या ये उत्तम रहस्यपूर्ण योग का वर्णन करने हेतु आप सबकी तरह पैदा होते हैं? हाँ? कि आपने ये ज्ञान कैसे दिया? अब यहाँ ये बहुत स्पष्ट बात है कि अगर श्री कृष्ण है भगवान के रूप में अर्जुन के सामने, श्री कृष्ण को तो वो देख ही रहा है अर्जुन, और अर्जुन श्री कृष्ण से पूछ रहा है कि क्या ये ज्ञान सुनाने के लिए आप मनुष्य के सामने, मनुष्य की तरह, माना इसी तरह पैदा होते हैं? अब जब ये कहा कि ये उत्तम रहस्यपूर्ण योग का वर्णन करने के लिए क्या आप सबकी तरह, माना हम सबकी तरह पैदा होते हैं, तब भगवान ने कहा, यानी यहाँ अगर श्री कृष्ण होता तो श्री कृष्ण कहता है, इसीलिए गीता में कहीं पर भी श्री कृष्ण वाच नहीं है, भगवान वाच। तो भगवान क्या कहते हैं? नहीं, मैं सबकी तरह पैदा नहीं होता। स्वरूप की प्राप्ति शरीर की प्राप्ति से भिन्न है, यानी परमात्मा अपने स्वरूप को रचते हैं, वो स्वरूप अवतरित होते हैं।
शरीर की प्राप्ति माना जन्म लेना, तो भगवान जन्म नहीं लेते हैं और यही कहते हैं मेरा जन्म इन आँखों से देखा नहीं जाता है। अब श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि मेरा जन्म इन आँखों से देखा नहीं जा सकता है। क्यों? तो कहा मैं अजन्मा हूं। कितना क्लियर है गीता के अंदर, अव्यक्त हूं, शाश्वत हूं, मैं विनाश रहित, पुनर्जन्म रहित हूं, मैं पुनर्जन्म में भी नहीं आता हूं। प्रकृति को अधीन करके योग माया से प्रकट होता हूं। मेरा स्वरूप का जन्म पिंड रूप में नहीं होता है, अर्थात गर्भ में, कोई मां के गर्भ में मैं जन्म लेकर के नहीं आता हूं। इसलिए कहा मेरा स्वरूप जो है पिंड रूप में, यानी गर्भ में प्रवेश नहीं करता है। योग साधना द्वारा अपनी त्रिगुणामय प्रकृति को स्ववश करके मैं प्रकट होता हूं। कितना क्लियर यहाँ भगवान अर्जुन से बात कर रहे हैं। यहाँ ये बात स्पष्ट हो जाती है कि श्री कृष्ण से के माध्यम से बोलने वाली शक्ति कोई और है। श्री कृष्ण नहीं बोल रहा है, लेकिन उसके द्वारा बोलने वाली शक्ति कोई और है। तो वो शक्ति कौन है फिर जिसने कहा मैं अजन्मा हूं, मैं अव्यक्त हूं। अव्यक्त माना व्यक्ति कहते हैं हम शरीर को, और अव्यक्त माना शरीर से परे, अव्यक्त, मैं कोई व्यक्ति के रूप में नहीं आता। अब श्री कृष्ण कहता है मैं व्यक्ति के रूप में नहीं आता हूं, तो श्री कृष्ण कौन है? श्री कृष्ण कौन हुए तो फिर? भावार्थ ये है कि कितना यहाँ पर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, यानी लोगों ने इसको समझा नहीं है और इसीलिए ये वाक्य जो है परिवर्तित हो गए। अब यहाँ बहुत गहराई से समझने की बात यह है कि कृष्ण का मतलब क्या है।
जिस तरह से कहा जाता है कि दुनिया के अंदर चार राम है, चार राम माने जाते हैं ना, एक राम दशरथ का बेटा जो श्री राम के रूप में हुए, दूजा राम घट घट में लेटा, घट घट में लेटा यानी आत्मा को भी राम कहा गया है, आत्म राम। तीसरा राम जगत से न्यारा, ये परमात्मा राम को कहा जाता है, जगत से न्यारा। और चौथा राम शकल पसारा, अर्थात जिसके शक्ल पर राम नाम दिया गया है। आज होते ना कई राम भाई, है ना, तो उसके शक्ल पर राम नाम दिया गया है। तो दुनिया के अंदर चार राम माने जाते हैं। एक राम दशरथ का बेटा, दूजा राम घट घट में लेटा आत्मा राम, तीसरा राम जगत से न्यारा और चौथा राम सकल पसारा। ठीक इसी तरह कृष्ण भी दो है, और वो दो कृष्ण कौन है? तो एक कृष्ण श्री कृष्ण के लिए कहा गया, क्योंकि कृष्ण का एग्जैक्ट मीनिंग है सबसे आकर्षणमय मूर्त, द मोस्ट अट्रैक्टिव वन, बहुत सुंदर। तो इस संसार में सुंदर सिर्फ दो ही है। कौन है? एक श्री कृष्ण है और एक शिव को। शिव को भी कृष्ण कहा गया है। कैसे? शिव के साथ भी ये शब्द आता है सत्यम शिवम सुंदरम, के शिव सत्य भी है, कल्याणकारी भी है और अति सुंदर भी है। तो अति सुंदर स्वरूप शिव का है जो निराकार है। तो इसीलिए कृष्ण दो है, एक शिव को कृष्ण कहा गया और एक श्री कृष्ण को कृष्ण कहा गया। अब गीता जिस समय लिखी गई थी उस समय सबसे आकर्षणमय मूर्त कृष्ण, यानी आकृष्ट करने वाला, आकृष्ट माना अट्रैक्टिव वन, जो लोगों को आकर्षित करता है। तो आकर्षित करने वाला जो श्री कृष्ण है वो तो फिजिकली है, लेकिन जो निराकार है वो दिव्य स्वरूप परमात्मा का, वो भी इतना सुंदर है जो सबको आकर्षित करता है। तो दोनों कृष्ण की बातें मिला दिया है। इसीलिए जब गीता के चौथे अध्याय में अर्जुन का ये सवाल है कि क्या आप ये दिव्य योग सिखाने के लिए हम सबकी तरह पैदा होते हैं, तो भगवान कहते हैं नहीं। यानी वो परमात्मा शिव जो अति सुंदर है, वो ये शब्द कह रहे हैं नहीं। स्वरूप की प्राप्ति शरीर प्राप्ति से भिन्न है। मेरा जन्म इन आंखों से देखा नहीं जा सकता है। क्यों? क्योंकि मैं अजन्मा हूं, अव्यक्त हूं, शाश्वत हूं। मैं विनाश रहित, पुनर्जन्म रहित, प्रकृति को अधीन करके, यानी शरीर रूपी प्रकृति जो है उसको अधीन करके मैं योग माया से प्रकट होता। मैं अपनी शक्ति से, योग माया माना अपनी शक्ति से प्रकट होता हूं, अवतरित होता हूं। मेरे स्वरूप का जन्म पिंड रूप में नहीं होता, यानी मैं किसी गर्भ में नहीं प्रवेश करता हूं, लेकिन योग साधना जो कर रहा है, ब्रह्मा बाबा जो योग साधना करता है, तो अपनी त्रिगुणामयी प्रकृति को, त्रिगुणामयी प्रकृति यानी तीन प्रकृति जो सात्विक, राजसिक, तामसिक है, उसको स्ववश मैं अधिकार में लेता हूं, अपने अधिकार में लेता हूं और फिर मैं प्रकट होता हूं, तब ताकि उसकी चाहे सात्विक, राजसिक, तामसिक कोई भी जो नेचर है वो काम नहीं करता है, क्योंकि परमात्मा प्रकट होकर के उसके रथ को अपने अधीन कर देता है। तो ये भगवान ने अर्जुन को कहा है ना। अब वो परमात्मा जो आकृष्ट करने वाला है, आकर्षित करने वाला, वो कौन? तो उसको तो हम सभी जानते हैं कि शिव बाबा जो निराकार स्वरूप है, जिसकी पूजा भारत के अंदर ज्योतिर्लिंगम के रूप में हुई, वो ज्योतिर्लिंगम परमात्मा किस तरह से अवतरित होते हैं, जिसके अनेक नाम हैं, चाहे सहस्त्र नाम जिसके कहा गया भारत के अंदर, हर मंदिर का नाम देखो अलग रूप में दिया गया है। तो वो परमात्मा ज्योतिर्लिंगम दिव्य स्वरूप जो है, जिसकी मान्यता हर धर्म में है, श्री कृष्ण को हर धर्म वाले लोग नहीं मानेंगे, लेकिन निराकार स्वरूप को हर धर्म के लोग मानते हैं। चाहे इस्लाम धर्म में चले जाओ तो इस्लाम धर्म में उसको काबा काबा कह करके पूजते हैं या याद करते हैं, बंदगी करते हैं। चाहे क्रिश्चियन धर्म में चले जाओ तो क्राइस्ट ने कभी ये नहीं कहा कि I am God, उसने यही कहा God is light, I am the son of God. Moses ने जब गए वहां पर पर्वत के ऊपर, जहां उनको टेन कमांडमेंट्स मिले जो आज भी ओल्ड टेस्टामेंट में है बाइबल के, तो उस समय भी उनको ज्योति स्वरूप का साक्षात्कार हुआ, जिसको देख करके मोजेस ने कहा यहोवा, है ना। और इसीलिए जब जीसस को क्रॉस पर चढ़ा रहे थे उस समय भी जीसस ने भगवान से यही प्रार्थना की कि हे प्रभु, आप उन्हें सद्बुद्धि देना, क्योंकि उन्हें मालूम नहीं वो क्या कर रहे हैं। कहा जाता है कि आज भी वेटिकन चले जाओ, जहां क्रिश्चियनों का सबसे बड़ा तीर्थ माना जाता रोम में, उस वेटिकन में किसी व्यक्ति की पूजा या किसी व्यक्ति का स्वरूप नहीं मिलेगा। वेटिकन के अंदर लाइट का ही स्वरूप है जिसको सभी याद करते हैं। जीसस का स्वरूप नहीं रखा है वेटिकन में। और आगे जाओ तो कहा जाता है कि सिख धर्म में गुरु नानक देव ने कहा एक ओमकार, निराकार, निर्वैर, सतनाम, अकाल मूरत, अजोनी, कितनी सुंदर रीति से सारी महिमा गाई हुई। और आगे जाओ जैन धर्म में, तो जैन धर्म में महावीर स्वामी जो 24 तीर्थंकर बताते हैं, उसमें लास्ट का जो तीर्थंकर है महावीर स्वामी, तो वो महावीर स्वामी भी साधना में दिखाए हैं, तपस्या करते हुए दिखाए। किसकी तपस्या कर रहे हैं? तो जैनी लोग कहते हैं सिद्ध शिलापति, सिद्ध शिलापति यानी जो सर्वश्रेष्ठ है उसकी तपस्या किया। तो 24 के 24 तीर्थंकर सभी ध्यान मुद्रा में, वो भी ध्यान लगा रहे हैं। किसका ध्यान लगा रहे हैं? तो वो सिद्ध शिलापति जो सर्वश्रेष्ठ है उसका ध्यान लगाते। और आगे जाओ बौद्ध धर्म में, बौद्ध भी, महात्मा बुद्ध भी ध्यान अवस्था में किसका ध्यान कर रहे हैं? तो कहा जाता है कि आज भी जापान चले जाओ तो जापान में 3 फुट की ऊंचाई पर 3 फुट दूर बैठ के एक थाली के अंदर लाल पत्थर रखा जाता है जो बिल्कुल शिवलिंग आकार का होता है।
जिसको वो कहते करनी का पवित्र पत्थर या जिसका नाम है चिंकोन शेकी, तो उसी को परमात्मा का स्वरूप मान करके ध्यान करते। और आगे जाओ पारसी धर्म में, तो कहा जाता कि पारसी लोग जब ईरान से भारत आए थे तो जलती हुई ज्योत लेकर के आए थे, और आज भी उनके जो मंदिर है उनको अग्यारी कहा जाता है। तो आज भी जब नई अग्यारी स्थापन होती है तो उस अग्यारी के अंदर जलती हुई ज्योत को ले जाकर के स्थापित करते कि अखंड ज्योति स्वरूप। तो सर्व धर्म मान्य कौन? कि सभी धर्म में उस निराकार को परमात्मा के रूप में स्वीकार किया गया है। जिसको कहा देवों का देव, कि सभी देवी देवताओं ने भी जिसको याद किया, श्री कृष्ण ने भी उसकी पूजा की गोपेश्वरम में, श्री राम ने भी उसकी पूजा की रामेश्वरम में, तो शंकर ने भी जिसका ध्यान किया। तो जो सभी देवों का भी देव है, सभी धर्म पिताओं के ने भी जिसको याद किया, जिसको अनेक नाम दिए गए, है ना, किसी ने गॉड कहा, अल्लाह कहा, ईश्वर कहा, प्रभु का मालिक कहा। साईं बाबा ने क्या कहा? सबका मालिक एक। साईं बाबा ने कभी अपने आप को गॉड नहीं कहा, उसने यही कहा सबका मालिक एक। आप उसको याद करो, उस मालिक को याद करो। लेकिन आज मनुष्य ने क्या किया? मनुष्य ने उनको ही भगवान मान लिया। जो साईं बाबा खुद कहते हैं सबका मालिक एक, उसको याद करो। आज मनुष्य क्या करता है? उस मालिक को याद करने के बजाय साईं बाबा को याद कर रहे हैं। तो समय के अंतराल में कितना डिग्रेडेशन हो गया है कि लोग परमात्मा को भूल गए, वो देवी देवताओं को ही मानने लगे और देवी देवताओं को भी छोड़ करके मनुष्य को ही भगवान मान करके उनके मंदिर बनाने लगे, है ना। इसीलिए जो चौथे अध्याय में इतनी क्लियर बात कही गई है, लेकिन जैसे कहा ये ज्ञान लुप्त हो जाता है। जब ज्ञान ही लुप्त हो गया, आज गीता कितने लोगों को मालूम होगी? घर में जरूर रखी होंगी लोगों ने गीता, लाल कपड़े में लपेट करके रख देते हैं, लेकिन पढ़ते कितने हैं? नहीं पढ़ते हैं। तब अर्जुन का दूसरा सवाल उत्पन्न होता है, जब भगवान ने कहा कि नहीं मैं सबकी तरह पैदा नहीं होता, तो दूसरा सवाल आता है जो हमारे मन में भी आ सकता है, कि फिर आप किस परिस्थिति में और कब प्रकट होते? तब भगवान ने कहा, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवतिर्भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। और यहाँ अर्जुन को भगवान एड्रेस करते हैं, हे भारत, हे भारत के रूप में, यानी एक अर्जुन को नहीं सुना रहे हैं भगवान, हे भारत का यानी हर भारतवासी को भगवान ये ज्ञान दे रहा है। और हर भारतवासी को क्या कहा, जब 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 परम धर्म, परम धर्म किसको कहा? सनातन धर्म को। जब जब परम धर्म जो सत्यता का धर्म था, तो वो परम धर्म और परमात्मा के प्रति हृदय ग्लानि से भर जाता है, जब अधर्म की वृद्धि हो जाती है, तब तब <clears throat> जब जब तब तब मैं अपने स्वरूप को रचता हूं और स्वयं अवतरित होता हूं। यहाँ अवतरण का अभिप्राय पुनर्जन्म लेना नहीं है, लेकिन पुनः अप-, अपने स्वरूप को प्रकट करता है, पुनः इस संसार में अवतरित होता है। अब जब जब परम धर्म और परमात्मा के प्रति, दोनों के प्रति धर्म भी विलुप्त हो जाता है और परमात्मा के प्रति भी हृदय ग्लानि से भर जाता है। अब ये कब होता है? सतयुग के अंदर तो देवी देवताएं थे, तो वहां तो परमात्मा के प्रति कोई हृदय ग्लानि से भरता नहीं, वहां तो सनातन धर्म था, तो सतयुग में आने की संभावना तो भगवान की है नहीं। त्रेता में भी राम राज्य था, वही सनातन धर्म था, तो वहां पर भी भगवान के आने की आवश्यकता नहीं। अच्छा, अगर द्वापर में आया हो और अधर्म का नाश किया और अगर सत धर्म की पुनः स्थापना की, तो द्वापर के बाद तो कलयुग आता है। तो क्या भगवान के गीता के ज्ञान से कलयुग की स्थापना हुई, घोर अधर्म के युग की स्थापना हुई? इम्पॉसिबल। और इसीलिए जब जब धर्म की, परम धर्म और परमात्मा के प्रति हृदय ग्लानि से कब बढ़ता है, तो कलयुग में।
इसलिए कहा जब जब, तो कलयुग के अंत में ही, कलयुग में ही मनुष्य का हृदय ग्लानि से भर जाता है और तभी परमात्मा को आने की आवश्यकता है और तभी परमात्मा आकर के ये गीता का ज्ञान देते हैं। तो ये स्पष्ट हो जाता है कि द्वापर में भगवान ने गीता का ज्ञान नहीं दिया, क्योंकि गीता का ज्ञान अगर इतना पावरफुल ज्ञान मिल जाए तो अधर्म आ ही नहीं सकता है। लेकिन गीता के ज्ञान के बाद अगर घोर अधर्म का युग आए तो फिर तो वापस भगवान की बदनामी हो जाए एक प्रकार से कि क्या भगवान के गीता के ज्ञान से धर्म के युग की स्थापना हुई, इम्पॉसिबल ये भी है ना। इसलिए कलयुग के अंत में ही आते और घोर अधर्म का युग है ना, ये तो कलयुग में, आज से कलयुग में भी अगर देखा जाए प्रैक्टिकली कि आज से सौ साल पहले, आज से सौ साल पहले भी इतना अधर्म नहीं था, इतना नहीं था जो आज है, राइट। तो द्वापर में तो इतना हो ही नहीं सकता है ना। आज से सौ साल पहले भी जो पुराने बुजुर्ग थे वो भी कहते आज तो इतना अधर्म हो गया है। आज से सौ साल पहले भी नहीं था इतना जितना आज है कलयुग के अंत में। और इसीलिए शास्त्रों के अंदर भी ये बात आती है, कहा जाता है कि जब कलयुग आता है ना तो उस समय किसका राज्य था? तो कहा जाता परीक्षित राजा का राज्य था उस समय। और परीक्षित राजा बहुत अच्छा न्यायी राजा था। और कलयुग ने दस्तखत दी, मना नॉक किया। तो परीक्षित राजा ने पूछा कौन? तो कहा मैं कलयुग हूं। तो परीक्षित राजा ने कहा मैं तुझे अपने राज्य में एंट्री नहीं दे सकता। ये शास्त्र में कहानी आती है। तो कहा मैं तुझे अपने राज्य में एंट्री नहीं दे सकता क्योंकि मुझे पता है कि तुम कितना खतरनाक है। तो कलयुग ने मुस्कुराते हुए कहा, मना परीक्षित राजा ने पूछा तुम क्यों मेरे द्वार पर नॉक कर रहा है, दस्तखत क्यों दे रहा है? तो उसने कहा आपके राज्य में थोड़ा सा स्थान चाहता। तो कहा कि मैं तुझे अपने राज्य में आने नहीं दूंगा।
तो कलयुग मुस्कुराता है और कहता है कि आप चाहो या न चाहो, मेरा टाइम आ गया है, मैं आ ही जाऊंगा, आप नहीं स्थान देंगे तो भी मैं घुस जाऊंगा। मैं नम्रता पूर्वक आपसे स्थान मांग रहा हूं कि आपके राज्य में मुझे स्थान दो। तो कहा जाता है कि परीक्षित राजा ने कहा, अच्छा तो मैं तुझे तीन स्थान देता हूं जहां तुम्हें वास करना है। तक कौन सा स्थान देना है? तो तीन स्थान कौन से मांगे उसने? तो पहला स्थान उसने कहा शराब खाने में रहना, बियर बार्स जो होती है ना, बियर बार्स में रहना, शराब खाने में रहना। कहा ठीक है। दूसरा स्थान तो कहा कि वैश्यालयों में रहना, है ना, जहां वैश्यालय है वहां तुम रहना। तो कहा ठीक है। तीसरा स्थान, तो तीसरा स्थान उसने कहा कि एक तो वैश्यालय में, दूसरा शराब खाने में रहना, और तीसरा जो है जुए खाने में रहना। जुआ खाना माना जहां पर ये जुआ खेलते हैं ना, हम्म, क्या बोलते हैं, कसिनोज, तो कसिनो में रहना। ये तीन स्थान तेरे को दिया, कसिनो में रहना, शराब खाने में रहना, बियर बार्स में रहना और वैश्यालय में रहना। तब कलयुग कहता है एक स्थान और दे दो, चार स्थान दे दो मुझे। तो जब चौथा स्थान मांगा कि एक स्थान और दे दो, तो परीक्षित राजा सोच में पड़ गया कि अभी चौथा स्थान कौन सा दूं उसको, ये तीन स्थान तो दिया उसको। तो उस समय उसको जब सूझ नहीं रहा था तो कलयुग ने कहा मैं थोड़ा, अ, ये करूं, आपको सजेस्ट करूं। तो बोला बोलो। तो कहा सुवर्ण में स्थान, सुवर्ण यानी सोने में, सोने में स्थान। तो परीक्षित राजा के मुख से निकल गया ठीक है, दिया। और उसने ताज पहना था सोने का। तो जैसे ही उसने कहा ठीक है, तो कलयुग ने सीधा उस ताज में प्रवेश कर लिया। सुवर्ण में स्थान मांगा ना उसने, तो उस ताज में स्थान ले लिया उसने। और सु-, जैसे ही उसने ताज में अपना स्थान कलयुग प्रवेश हो गया, अब ताज में बैठ गया जो, तो यहां ही तो दिमाग होता है इंसान का।
तो दिमाग को वो घुमाने लगा। कहा जाता है कलयुग वहाँ बैठ करके दिमाग घुमाने लगा। और इसीलिए जहाँ जहाँ सोना है वहाँ वहाँ कलयुग है। तो हरेक के घर में सोना है, हरेक के ऊपर सोना है, तो सोने में क्या होता है? कलयुग है। और कलयुग है तो कलयुग ने जब दिमाग घुमाना चालू किया तो उसने क्या किया? उसने ये तीन स्थान को भी हर इंसान के घर में ले आया। आज हर एक के घर में आप देखो, घर के कोने में बियर बार होता है कि नहीं होता है? विदेश में तो हर जगह, अमेरिका में तो क्या होता है, हर घर के कोने में एक बियर बार होता है कि नहीं होता है? एक कोना होता है जहाँ सारी शराब की बोतलें रखी होती। हर घर के अंदर जुआ खेला जाता नहीं खेला जाता? हाँ? खास करके दिवाली के दिनों में कई घरों में जुआ खेला जाता है। तो जुआ भी खेला जाता है घरों में, शराब खाना घर में आ गया, जुआ खाना घर में आ गया, और वैश्यालय भी आज किस तरह से गंदगी घरों में घुस गई है। तो कलयुग के जो चारों स्थान हैं वो घरों में आ गए कि नहीं आ गए? इसीलिए धर्म ग्लानि हुई, परम धर्म की ग्लानि हुई, और इसीलिए खाली धर्म ग्लानि नहीं, परमात्मा के प्रति हृदय ग्लानि से भर गया। इसीलिए आज देखो भगवान को कौन याद करते, घर में खाली जो बुजुर्ग होते हैं ना वही याद करते हैं। बाकी आजकल की जो जनरेशन है उसको भगवान को याद करने का टाइम है। और इसीलिए पहले घरों में मंदिर होते थे, लेकिन आज मंदिर बाहर हो गए, घर में कलयुग आ गया। इसीलिए तो अशांति है घर घर के अंदर। और जब ऐसी अशांति हो जाती है तभी तो भगवान को आना पड़ता है कि नहीं आना पड़ता। इसीलिए भगवान कलयुग के अंत में ही आता है गीता का ज्ञान देने के लिए। और फिर क्या कहा, यदा यदा ही धर्मस्य के बाद का परित्राणायम साधु नाम विनाश विनाशाय दुष्कृताम।
धर्म संस्थापनार्थ संभवामी युगे युगे। युगे युगे यानी कल्प के युगे युगे, तो कल्प शब्द निकल गया और युगे युगे, लेकिन युगे युगे का मतलब हर युग में आने की तो आवश्यकता नहीं। और इसीलिए आकर के क्या करते हैं, तो भगवान कहते परम साध्य, परमात्मा के समीप ले जाने वाला विवेक। गीता ज्ञान को क्या कहा? विवेक देता। वो विवेक वैराग्य, कलयुग के अंत में जब इतना कलयुग घर घर में घुस जाएगा तो वैराग्य उत्पन्न होगा कि नहीं होगा? तो विवेक, वैराग्य और दैवी संस्कारों को निर्विघ्न प्रवाहित करता हूं, यानी हर एक के जीवन में उसको फ्लो होने देता हूं। तथा दुष्कृत्य के कारक काम, क्रोध, राग, द्वेष इत्यादि विकारों का पूर्ण विनाश करने के लिए। अब यहाँ जब कहा मैं पूर्ण विनाश करता, द्वापर में अगर पूर्ण विनाश कर दिया तो कलयुग कैसे आएगा? आ ही नहीं सकता। तो कितना कंट्रोवर्सी, लेकिन गीता पढ़ने वाले उस बात को नहीं समझते हैं। तो पूर्ण विनाश करने के लिए तथा परम धर्म सनातन धर्म की पुनः स्थापना करने के लिए मैं ऐसे युगे युगे, ऐसे युगे युगे मतलब जब इतना अधर्म होता है, ऐसे युगे युगे प्रकट होता हूं। तो वो तो कलयुग के अंत में ही आता है, है कि नहीं? और फिर आगे जो भगवान कहते हैं कि यहाँ युग का मतलब कोई हर युग की बात नहीं है, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग की बात नहीं है, लेकिन जब तामस गुण यानी तामसिक गुण भरपूर हो, तो सतयुग में तो सात्विक गुण थे सतयुग त्रेता में, द्वापर में राजसिक गुण थे, और कलयुग में ही तामसिक गुण भरपूर हो जाते हैं। तो जब तामस गुण भरपूर हो, चारों ओर वैर विरोध हो, जब तामसिक गुण ही कार्य करते हो मनुष्य के जीवन में, और मनुष्य में आलस्य, निद्रा, प्रमाद का बाहुल्य हो जाता है। प्रमाद प्र, प्रला, प्रमाद माना बहुत इविल्स फैल जाती है। ऐसा प्रमाद जब बाहुल्य में माना बहुत ज्यादा स्वरूप में हो जाते हैं। आज देखो आलस्य है, लोग कितने बजे सोते, कितने बजे उठते, हा? किसी ने सूर्य उदय देखा ही नहीं होता है। जैसे दस बजे के बाद तो लोगों का उठना होता है, तो आलस्य कितना है, निद्रा, तो आलस्य, निद्रा, प्रमाद का बहुत अधिक मात्रा में जब लोगों के जीवन में आ जाता है, मनुष्य कर्तव्य को जानते हुए भी उसमें प्रवृत्त नहीं हो सकता है। यानी सही क्या है, गलत क्या है, ये जानते हुए सही काम कर नहीं सकता है। आज कौन कर सकता है? आज हर एक जानता है सही क्या है, गलत क्या है। सिंपल एग्जाम्पल अगर ले लूं तो भी आज हर कोई जानता है कि भाई सिगरेट पीना बुरी बात है, शराब पीना बुरी बात है, ड्रग्स लेना बुरी बात है, लेकिन कौन छोड़ता है? दिनों दिन उसमें चले ही जाते। तो कर्तव्य को जानते हुए उसमें प्रवृत्त नहीं हो सकता, उसको आचरण में नहीं ला सकता। निषिद्ध कर्म को जानते हुए उससे निवृत्त नहीं हो सकता है। जो कार्य नहीं करना चाहिए ये जानते हुए भी उससे दूर नहीं रह सकता है। इस प्रकार युग धर्म का जब उतार चढ़ाव आता है, इतना फ्लक्चुएट होता है, तब परमात्मा इस संसार में प्रकट होते हैं। इसलिए दुर्योधन ने क्या कहा था, जब भगवान उसको समझाने गए थे दुर्योधन को युद्ध के पहले, तो दुर्योधन ने क्या कहा कि मैं जानता हूं धर्म क्या कहता है, मैं जानता हूं अधर्म किसको कहा जाता है, लेकिन धर्म के मार्ग पर मैं चल नहीं सकता हूं, मेरे में इतनी ताकत नहीं है, शक्ति नहीं है, धर्म के मार्ग पर मैं चल नहीं सकता हूं और अधर्म को मैं छोड़ नहीं सकता हूं। अब क्या कहना है, जब उसने स्पष्ट भगवान जब समझाने गया दुर्योधन को, तो दुर्योधन ने जब स्पष्ट कह दिया धर्म क्या कहता है मैं जानता हूं, अधर्म किसको कहता है वो भी मैं जानता हूं, लेकिन धर्म के मार्ग पर मैं चल नहीं सकता, अधर्म को मैं छोड़ नहीं सकता। अब क्या कहना, आज की दुनिया में भी धर्म क्या कहता है कौन नहीं जानता है, अधर्म क्या कहता है वो कौन नहीं जानता है, लेकिन धर्म के मार्ग पर कितने चल सकते, अधर्म को कितने छोड़ सकते हैं।
तो हुए ना दुर्योधन, है ना प्रैक्टिकली, कि धर्म को जानते हुए उस पर चल नहीं सकते, इतनी ताकत नहीं है, आत्मा में शक्ति नहीं है। यही तो दुर्योधन ने भी भगवान से कहा कि मेरे में ताकत नहीं है। तो आज की दुनिया में भी आज अगर दादा दादी नाना नानी अगर पोते को कहते हैं भाई तुम भगवान को थोड़ा याद कर या मंदिर में जा, तो क्या कहते हैं, टाइम नहीं है। उनके पास और जगह जाने के टाइम है, कसीनो में जाने के लिए कहो टाइम है, लेकिन मंदिर में जाने का टाइम नहीं है। है कि नहीं? ये प्रैक्टिकल बात है। आज आप देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, तो कितना घोर अधर्म है। इसलिए कहा पहले घरों में मंदिर होते थे, ये जुआ खाना कसीनो ये सब बाहर होते थे, लेकिन आज मंदिर बाहर हो गए और घरों में ये आ गया। तो अधर्म तो फैल फैलना ही। घर में जब तक मंदिर थे तब तक फिर भी धर्म था। आज घर के एक कोने में खाली मंदिर जैसा रख देते हैं ताकि घर के जो बुजुर्ग है वो खाली दिया बत्ती जलाते हैं या अगरबत्ती जलाते हैं, और बाकी क्या होता है, घर के जो बच्चे हैं अगर बहुत फोर्स करते हैं तो हाथ जोड़ देंगे ओम शांति या करके निकल जाते। क्यों करते हैं कि नहीं करते, है ना? माँ बाप भी परेशान है, बच्चे कहाँ कहाँ जा रहे हैं माँ बाप को पता ही नहीं चल रहा है। ये खाली विदेश की बात नहीं कर रही हूं मैं, भारत में भी यही हाल है। हाँ? विदेश में तो फिर भी एक छोटा मंदिर तो बना करके रखेंगे, लेकिन भारत में तो आजकल घरों में जगह ही नहीं है मंदिर के लिए। मंदिर रखने की भी जगह नहीं, क्योंकि फ्लैट्स इतने छोटे छोटे हो गए। वहां तो फिर भी बड़े बड़े घर है तो कम से कम मंदिर रखे जाते हैं, लेकिन भारत में तो मंदिर भी घर में नहीं रखा जाता। एक फोटो दीवार के ऊपर रख देते हैं, जिस भी भगवान को मानते हैं उसको, बस। बाकी सब चीजों के लिए घर में स्थान है, लेकिन मंदिर के लिए नहीं है। तो संस्कार कहाँ से आएंगे बच्चों में? इसलिए संस्कार रहित हो रहे हैं। तभी जो भगवान ने कहा जब मनुष्य संस्कार रहित हो जाता है तब मैं आता हूं। तो संस्कार रहित कब हुए? सतयुग में तो संस्कार रहित थे नहीं, त्रेता में भी नहीं थे, द्वापर में, कलयुग के अंत में ही तो संस्कार रहित हुए।
उसके बाद भगवान ने अर्जुन को बहुत और एक प्रश्न अर्जुन के मन में उत्पन्न हुआ, जो प्रश्न का जवाब भगवान देते हैं और अर्जुन भगवान से पूछते हैं कि हे प्रभु, जब भगवान कहते मेरा जन्म और कर्म दिव्य और अलौकिक है, जो ये चरम चक्षु से, यानी ये चमड़ी की आँखें मुझे देख नहीं सकती है, देखा नहीं जा सकता है। तो अर्जुन पूछता है, जब आपको इन आँखों से देखा नहीं जा सकता है तो आपको कौन देख सकता है, कौन समझ सकता है? तब भगवान ने बहुत सुंदर बात कही कि केवल तत्वदर्शी, केवल तत्वदर्शी यानी जो ज्ञान और तपस्या द्वारा जो पवित्र बनते हैं, भगवान को कौन जान सकते हैं? तो जो ज्ञान द्वारा पवित्र बनते हैं, तपस्या द्वारा पवित्र बनते हैं और वितराग, भय और क्रोध से मुक्त है, यानी वितराग यानी मोह, राग द्वेष जिसको कहा गया वितराग, राग द्वेष जिसको कहा जाए, यानी मोह, भय और क्रोध से जो मुक्त है, वो मेरे इस जन्म और कर्म को देखता है और मेरा साक्षात्कार कर सकता है। कौन? जो पवित्र है, जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, भय से मुक्त है, वो मेरे इस जन्म को, कर्म को देखता है या मेरा साक्षात्कार कर सकता है। आत्म साक्षात्कार करने वाला ही इस अवीर्य भाव को समझ पाता है। बहुत सुंदर बात यहाँ भगवान ने कही, इस अवीर्य भाव यानी परमात्मा के विषय को समझने के लिए जो पहले आत्म साक्षात्कार, इसीलिए गीता में भी दूसरे अध्याय में आत्मा का ज्ञान दिया गया, और जो आत्मा को समझता है वही परमात्मा को समझ सकता है। और ये भी समझता है परमात्मा किस वितरागी में अवतरित होते हैं, किसमें? कलयुग के अंत में परमात्मा अवतरित होते हैं, वो तभी समझ सकता है, नहीं तो नहीं समझ सकता है। कौन समझ सकता है? जो पवित्र बनता है, ज्ञान और तपस्या के द्वारा जिसने आत्मशुद्धि किया है, वही इस रहस्य को समझ सकता है कि परमात्मा किस व्यक्ति में अवतरित होते हैं। वितरागी माना जिसने वैराग्य को अपनाया है जीवन के अंदर, जो काम, क्रोध, लोभ, मोह से मुक्त है, ऐसे व्यक्ति में अवतरित होते। तो यहाँ से कृष्ण में अवतरित होते हैं, ऐसा तो कहा ही नहीं गीता में।
कि हे अर्जुन, मैं ही परमात्मा हूँ, ये तो कहा ही नहीं। लेकिन तब मनुष्य भी समझेंगे कि किस वितरागी में अवतरित होता है, कौन जो आत्मा को समझेंगे वही परमात्मा को भी समझेंगे और ये भी समझेंगे कि परमात्मा उस समय किस व्यक्ति में अवतरित होते हैं। कितना सूक्ष्म बात यहाँ भगवान अर्जुन को कह रहे हैं। उसके बाद परमात्मा फिर थोड़ा अटेंशन चेंज करने के लिए कर्म की गुह्य गति बताते हैं और अर्जुन से कहते हैं कि हे अर्जुन, कर्म की गति अति गुह्य है। अब थोड़ा फिर उसका माइंड डाइवर्ट करते, क्योंकि बहुत हैवी हो रहा था कि किस वितरागी में आता है भगवान, कब आता है, थोड़ा हैवी सब्जेक्ट हो गया परमात्मा का, तो इसीलिए उसको कर्म की गुह्य गति का ज्ञान बीच में दिया और कहा कर्मों की गति अति गुह्य है, इसलिए अर्जुन कर्म क्या है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है, इसको समझना आवश्यक है, क्योंकि तभी कर्म बंधन से मुक्त हो सकते हैं। पवित्र बनना है तो कर्म बंधन से मुक्त होना है, तो तभी तुम समझ सकता है। फिर भगवान अर्जुन को कहते हैं जो मनुष्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म को देखता है वह बुद्धिमान योगी है, वही बुद्धिमान है जिसको कर्म का आरंभ और फल की प्राप्ति में कामना का त्याग है तथा सांसारिक आश्रय से रहित हो गया है और परमात्मा की याद में नित्य तृप्त है, उसके कर्मों में कोई त्रुटि नहीं होती, वह ज्ञान रूपी अग्नि से विकर्मों को भस्म कर देता है। अब यहाँ बहुत सुंदर बात ये समझने की है कि कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म का मतलब क्या, उसको बुद्धिमान योगी का। कर्म में अकर्म, अकर्म में कर्म, वो बुद्धिमान योगी है। तो वास्तव में कर्म क्या है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है? कर्म यहाँ कहा गया है श्रेष्ठ कर्म। जब कर्म की बात कही, कर्म माना श्रेष्ठ कर्म। अकर्म किसको कहा, तो वो हम समझ सकते हैं कि जैसे मान लो कि बीज बोना, धरनी के अंदर बीज बोना ये कर्म है, है ना, बीज बोना ये श्रेष्ठ कर्म है। फिर उसको पानी दिया, खाद दिया और धीरे धीरे वो बीज अंकुरित हुआ, पौधा निकला और पौधे से धीरे धीरे वृक्ष हुआ और उस वृक्ष के ऊपर फल लगा।
वो मनुष्य ने उस फल को तोड़कर खाया। दोनों कर्म उसने ही किए, बीज बोने का कर्म भी उसने किया, फल तोड़ के खाने का कर्म भी उसने किया, लेकिन दोनों कर्मों में अंतर क्या है? तो बीज बोने का जो कर्म है वो श्रेष्ठ कर्म है। बीज बोया क्योंकि एक बीज से सौ फल की प्राप्ति हुई, लेकिन फल तोड़ के खाया उसको अकर्म कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उस फल खाने के कर्म का कोई फल नहीं मिलता है, सेटिस्फेक्शन मिला, समाप्त हुआ। तो बीज बोने का कर्म श्रेष्ठ कर्म क्यों है? क्योंकि उस बीज से सौ फल, वो भी हर सीजन में प्राप्त होते हैं। लेकिन फल तोड़ के खाने का जो कर्म किया उसका कोई फल नहीं मिला, सेटिस्फेक्शन मिला और समाप्त। अब भगवान कहते हैं कर्म में अकर्म, श्रेष्ठ कर्म किया, उसका फल मिला और वो फल तोड़ के खाया, ये कर्म में अकर्म। लेकिन उसको बुद्धिमान नहीं कहा। बुद्धिमान किसको कहा? जो अकर्म में कर्म देखता है। भाव ये कि अकर्म में कर्म माना फल तोड़ के जो खाया और खा करके बीज फेंक दिया डस्टबिन में, उसको बुद्धिमान नहीं कहा। लेकिन जो उस बीज को पुनःरोपित करे उसको कहा जाता बुद्धिमान, योगी। भाव ये प्रैक्टिकल, ये तो नेचर की बात हमने किया, लेकिन भाव ये है कि आज मनुष्य श्रेष्ठ कर्म करता है, उस श्रेष्ठ कर्म के फल स्वरूप उसको प्रारब्ध मिलता है, माना अच्छा जीवन मिलता है। लेकिन अच्छा जीवन मिलने के बाद क्या हमने अच्छे जीवन में फिर से श्रेष्ठ कर्म किया, अर्थात दोबारा उसको बीज बोया? भाव बहुत सुंदर है, एक बहुत सुंदर कहानी के माध्यम से उसको सुनाना चाहूंगी आपको कि एक बार एक सेठ जी थे और सेठ जी को तीन बेटे थे। दो बेटों की तो शादी हो गई थी, तीसरे बेटे की शादी होने वाली थी। अब जब तीसरे बेटे की शादी होने वाली थी तो उसकी जो, अम, बहू थी वो बहुत समझदार, बहुत अच्छे परिवार से थी। तो जब उसकी शादी हुई, घर में आई वो, तो पहली जो दो बहू थी उन्होंने ससुर जी के नियम बताए कि भाई अपने घर के नियम समझ लो कि हमारे ससुर जी का नियम है कि दान नहीं करना।
ये बहू को बड़ा आश्चर्य हुआ, दान नहीं करना? कहा हाँ हमारे ससुर जी को दान करना पसंद नहीं आता, इसलिए दान नहीं करना, कभी भी किसी को कुछ देना नहीं। कहा ठीक है, अभी जिस फैमिली में आए हैं तो वहां जो नियम चलता है तो वो नियम को तो पालन करना पड़ेगा। कहा ठीक है, दान नहीं करेंगे। और फिर जो है बता दिया नियम, और दान धर्म पुण्य करना नहीं है, ये हमारे ससुर जी को पसंद नहीं। अच्छा ठीक है। तो फिर एक कुछ समय बीता, कुछ समय बीतने के बाद वो छोटी बहू कपड़े सुखा रही थी गैलरी में। बड़ा बंगला था सेठ जी का, तो, तो गैलरी में कपड़ा सुखा रही थी, तो नीचे गेट पर एक भिखारी आता है। तो भिखारी ने जब देखा कि वो बहू कपड़ा सुखा रही, तो नीचे से उसने आवाज दिया और कहा, तीन जन्म का भूखा कुछ दे दो। जब भिखारी ने ये कहा तीन जन्म का भूखा हूं कुछ दे दो, तो वो बहू जो ऊपर कपड़ा सुखा रही थी उसने क्या कहा उसके उत्तर में, बासी खाना खा रहे हैं, कल उपवास करेंगे। तो वो भिखारी चला गया कि बासी खाना खा रहे, कल उपवास करेंगे। अब नीचे ससुर जी न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे, आगे पोर्च था, वहां पोर्च में बैठ करके न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे। उसने ये बात सुनी कि बहू ने कहा बासी खाना खा रहे हैं, कल उपवास करेंगे, और ये सुनते ही वो भिखारी चला गया। उसको बड़ा गुस्सा आया कि बहू क्या बोल रही है, बासी खाना खा रहे हैं, इतना ताजा खाना खिला रहे हैं रोज का रोज, और कहते बासी खाना खा रहे हैं, किस दिन उसको बासी खाना खिलाया और उपवास करेंगे कल, कौन सा उपवास कराया उसे। बड़ा गुस्सा आया सेठ जी को, उसको इंसल्ट महसूस हुआ, इतना मैं लाता हूं करता हूं और हर रोज ताजा चीज खाना को मिलती है, कभी उपवास करने की बात नहीं है, और फिर उसने ऐसा उल्टा क्यों बोला भिखारी को। तो वो समझ ही नहीं पाया कि वो बहू का मतलब क्या था, और न समझने कारण उसको बड़ा गुस्सा आया। उसने बस गुस्से में आकर के सीधा फोन उठाया और वो छोटी बहू के पिताजी को फोन किया कि भाई आपकी बेटी तो हमें बदनाम कर रही है, हमें ऐसी बहू अपने घर में नहीं चाहिए, आप ले जाओ।
अब पिता बड़ा सोच में पड़ गया कि ऐसा क्या हुआ कि जो भाई उसके जो संबंधी है वो इतना गुस्से में आकर कहा बेटी को ले जाओ, ऐसा क्या किया, मेरी बेटी तो इतनी समझदार है, इतनी सुशील है, तो ऐसी क्या गलती हुई। अब वो जमाना था जो लोगों को कहा जाता था कि भाई बेटी को शादी पर यही कहा जाता कि भाई आज तेरी डोली जा रही है और सस, ससुराल से ही अर्थी निकलेगी। ये नहीं कि आज की तरह कि भाई अगर फोन आया तो कहेंगे अरे हमारे घर में सब कुछ है, भले ले आओ बेटी को, रख दो अपने घर में, ऐसा नहीं है ना। आजकल तो थोड़ा भी हो तो समझने के बजाय कि क्या हुआ उसके बदले कहते आ जाओ कोई बात नहीं, हमारा घर में सब कुछ है, तुमको हमें पालेंगे पोले पोसेंगे, सब कुछ करेंगे, तुम्हें कहीं जाने की, ले आते हैं बेटी को बिना जाने कि आखिर हुआ क्या, ये भी नहीं जानते। तो पिता बड़ा परेशान हो गया कि ऐसा क्या हुआ हमारी बेटी से जो भाई समधी ने कहा कि भाई ले जाओ उसको, और कैसे ले आए हम उसको, उसका जीवन तो फिर खत्म हो जाएगा। तो वो पंचों के पास गया, पहले के जमाने में पंच होते थे, तो पंचों के पास गया और पंचों के पास जाकर उसको कहा कि भाई आप तो जानते हो मेरी बेटी को, तो कहा बेटी तो बड़ी अच्छी आपकी, सुशील है, एकदम हर रीति से आज्ञाकारी है। तो कहा उसके समधी का ये फोन आया, उसके ससुर का ये फोन आया, अब मुझे समझ में नहीं आता है कि क्या करूं मैं, आप न्याय करो। तो पंचों ने कहा सिंपल बात है, हम ससुर को बुला लेते, उसके ससुर को बुला लेते, पूछ लेते क्या हुआ, क्यों वो बेटी को भेज देना चाहते हैं। तो पंचों ने बुलाया उस सेठ जी को कि भाई ऐसा क्या हुआ कि आपने कहा बेटी को ले जाओ। तो उसने कहा कि भाई भिखारी आया, और भिखारी आया तो भिखारी ने जो कहा तो उसने जवाब में कहा कि बासी खाना खा रहे, कल उपवास करेंगे। अब किस दिन हमने उस बेटी को बासी खाना खिलाया, किस दिन उसको उपवास करने के लिए कहा, फिर ये भिखारी को ऐसा क्यों कहती, आज भिखारी को कहा, कल समाज वाले को कहेगी, तो हमारी तो इज्जत चली जाएगी। इसलिए हमें ऐसी बेटी नहीं चाहिए जो हमें बदनाम करे।
तो पंच भी ये थोड़ा सोच में पड़ गए कि ऐसा क्यों कहा कि बासी खाना खा रहे हैं, जबकि रोज ताजा खाना खिलाते हैं। तो फिर जो है सबने सोचा कि भाई जाकर के पूछते हैं, लड़की को ही बुलाते और पूछते उसने ऐसा क्यों कहा। लड़की को बुलाया कि भाई तूने ऐसा क्यों कहा कि बासी खाना खा रहे, कल उपवास करेंगे। तो वो लड़की ने कहा हाथ जोड़ करके बड़ी विनम्रता के साथ कि अगर आप कहो तो मैं सच्चाई बताऊं। बोले बोलो सच्चाई बताओ। तो कहा ऐसा है कि हमारे घर में नियम है कि दान नहीं करना, हमारे ससुर जी का ये नियम है कि दान नहीं करना। अब वो भिखारी ने कहा कि तीन जन्म का भूखा, तीन जन्म का भूखा का मतलब है कि पहले जन्म में उसके पास होगा लेकिन उसने कभी दान किया नहीं, और दान नहीं किया तो नेचुरल है कि उसका फलस्वरूप उसको भिखारी बनना पड़ा, क्योंकि किसी को दिया ही नहीं उसने, तो उसके पास इतना पुण्य का खाता जमा ही नहीं था, इसलिए भिखारी बना। और भिखारी बना तो क्या दान करेगा, इसलिए दूसरा तीसरा जन्म भी भिखारी का मिला। तो अब उसको होश आया, इसलिए वो कहता है कि भाई ऐसा कुछ दे दो जो मैं भी दान करके अगला जन्म तो सुधार लूं। इसलिए कहा तीन जन्म से भूखा हूं, और अगर इस जन्म में भी मैं भी ऐसा कुछ नहीं करूंगा तो अगला जन्म मेरा भी फिर से भिखारी का होगा। अब हमारे घर में ससुर जी का नियम है कि दान नहीं करना। तो मैंने उसको यही कहा, ये जो तू देख रहा है इतना बड़ा बंगला, मोटर गाड़ी सब कुछ देख रहा है, ये पिछले जन्म में अच्छे कर्म किया था जिसका फल मिला है, तो फल खा रहे हैं, तो बासी खाना खा रहे हैं, पिछले जन्म का अच्छा किया हुआ कर्म का फल खा रहे, तो बासी खाना खा रहे हैं, लेकिन इस जन्म में हम भी कुछ नहीं कर रहे हैं, तो कल हमें भी उपवास ही करना। तो इसीलिए भगवान अर्जुन को कहते हैं, जो मनुष्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है वो बुद्धिमान योगी, कि जो फल मिला है उस फल से दान करो, ताकि आगे के जन, क्योंकि जो दान कर रहा है व्यक्ति दूसरों को दे रहा ही रहा, अपना जमा कर रहा है अगले जन्म के लिए। तो अकर्म माना जो फल खाने वाली चीज है, उससे भी जो श्रेष्ठ कर्म करता है वो बुद्धिमान योगी है, वो बुद्धिशाली व्यक्ति है, जिसके कर्मों का आरंभ और फल की प्राप्ति, दोनों के बीच का जो समय है, कर्मों का आरंभ, श्रेष्ठ कर्म का आरंभ और फल की प्राप्ति, दोनों के बीच में कामना नहीं है, है ना। जो दान करता है उससे भी कोई इच्छा नहीं कि मुझे अच्छा मिले, तो कामना का त्याग, बता दो स्लाइड एक बार, कामना का त्याग करता है और सांसारिक आश्रय से रहित, सांसारिक आश्रय यानी मुझे सुविधा मिले, मुझे कंफर्ट्स मिले, उससे रहित हो गया है, तब परमात्मा की याद में, और ऐसे समय में भी उसका घमंड न करके, उस धन का घमंड न करके, परमात्मा की याद में नित्य तृप्त के इंटरनल सेटिस्फेक्शन के साथ, उसके कर्मों में कोई त्रुटि नहीं, अर्थात उसके कर्म में कोई ऐसी गलती नहीं हो सकती है, क्योंकि उसके पास ज्ञान है। और वह ज्ञान रूपी अग्नि से, ज्ञान एक ऐसी अग्नि है, तो ज्ञान रूपी अग्नि से, समझ से विकर्म जो बुरे कर्म हुआ है जीवन में, उसको भी भस्म कर देता है, उसको भी समाप्त कर देता है। कितनी सुंदर बात यहाँ भगवान ने गीता में कही है, जीवन जीने की कला सिखाई है अर्जुन को। फिर आगे भगवान कहते हैं कि हे अर्जुन, जो जिसने शरीर की इंद्रियाँ और अंतःकरण को वश किया हुआ है, वह अपरिग्रही है। वह शरीर संबंधी कर्म करते हुए भी कर्म के बंधन में नहीं बंधता है, है ना। इंद्रियों को जिसने डिसिप्लिन किया हुआ है, जिसके पास, जिसके जीवन में लोभ नहीं है, अपरिग्रही है, लोभ नहीं है, वो जो भी कर्म करते हैं वो कर्म बंधन से न्यारा रहता है, अर्थात वो कर्म के बंधन में नहीं बंधता है। और आगे फिर बहुत सुंदर धारणा की बात कही कि जो ईर्ष्या से परे, जेलसी से ऊपर रहता है, ईर्ष्या से परे, द्वंद्वों से अतीत, द्वंद्व माना जो कंफ्यूजन्स है लाइफ में, वो कंफ्यूजन से जो परे रहता है, तो ईर्ष्या से परे, द्वंद्वों से अतीत, मिसअंडरस्टैंडिंग्स में नहीं जाता है, माना जो कन्फ्रंटेशन में नहीं जाता है किसी से, तो द्वंद्वों से अतीत, जो ऐसे कन्फ्रंटेशन से दूर रहता है। सफलता असफलता में समान, सम माना इक्वानिमिटी मेंटेन करता है। जो संग दोष की आसक्ति से रही, संग दोष में नहीं आता है, संग में फंसता नहीं, बुरे संग में आसक्ति यानी जो लालच है, लालच से परे रहता है, अभिमान से मुक्त, जिसकी बुद्धि ज्ञान में स्थिर है, हाँ, जो इक्वानिमिटी मेंटेन करता है, कैसे? ज्ञान से स्थिर रहता है, सदा संतुष्ट आत्मा है। और यज्ञ के लिए यानी आत्मशुद्धिकरण, जीवन एक यज्ञ है, तो आत्मशुद्धिकरण के लिए ही कर्म करने वाला उसके सर्व पूर्व विकर्म दग्ध हो जाते हैं। कितनी सुंदर बात धारणा की यहाँ की है। ईर्ष्या से परे। अब कई बार कई लोग क्या कहते हैं, हमें तो किसी के लिए ईर्ष्या नहीं है, लेकिन लोग हमसे ईर्ष्या करते उसका क्या, क्या करें? आपको किसी से ईर्ष्या नहीं, बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर लोग ईर्ष्या करते तो क्या करना चाहिए? तो भी चिंता नहीं करो। क्यों नहीं करे चिंता? देखो, कोई भी इंसान ईर्ष्या करता है तो किससे करता है? हमारे प्रारब्ध से ईर्ष्या करेगा। अरे इसके पास इतना है, मेरे पास नहीं है, तो प्रारब्ध से ईर्ष्या हुई ना, हमने जो पाया। अब हमने जो चीज पाई, भाग्य से ईर्ष्या करता है। अब जो भाग्य को प्राप्त किया वो कैसे किया? भाग्य कैसे मिलता है? कर्म से मिलता है। मैंने जो कर्म किया उस कर्म के फल स्वरूप मुझे भाग्य मिला। अब जो ईर्ष्या करने वाला ईर्ष्या करता है, किससे ईर्ष्या करता है? मेरे भाग्य से। और भाग्य से ईर्ष्या होती है तो क्या करेगा? निंदा करेगा, अरे आप जानते नहीं हैं, मैं जानता हूं, है ना। वो एक बहुत सुंदर जोक याद आता है, और जोक में ये कहा गया कि एक बार एक पड़ोसी, मतलब दो पड़ोसी रहते थे पास पास में, तो एक पड़ोसी बहुत महंगी गाड़ी लेके आया। तो उसने सोचा मेरे पड़ोसी को जरूर दिखाए, देखना हो कैसे जल जाएंगे, बोले देख करके। तो उसने जो है पार्टी रखी उस नई कार के उसमें कि भाई हमारे घर में एक बढ़िया कार हम लेके आए, तो उसके फल स्वरूप जो है पार्टी रखी। तो पड़ोसी को बुलाया, खाना खाया, पड़ोसी ने बड़ा खुश हुआ, अप्रिशिएट किया, हाँ बहुत अच्छी गाड़ी है, बहुत अच्छी गाड़ी है, और चले गए। तो जैसे ही चले गए तो जाने के बाद वो उसके बच्चों ने कहा कि भाई बहुत अच्छी गाड़ी थी, हमको भी ऐसी लानी चाहिए। तो वो पड़ोसन जो थी, जो बहन थी, वो कहा अरे कितना रिश्वत खाया होगा, कितना ये किया होगा, तब जाकर के गाड़ी लाए हैं, ऐसे ही थोड़ी लाए हैं, मना खा के भी आए, सब कुछ ये भी किया, और आकर के उल्टा क्या बोला, रिश्वत जरूर ली होंगी।
बाकी तो जो उसका पगार है उसमें इतना बड़ा गाड़ी ले सके ये तो ताकत नहीं है उसकी, लेकिन जरूर इतनी रिश्वत ली होंगी, इतना उल्टा सीधा काम किया होगा, तब जाकर के ये पैसा आया है और ये गाड़ी आई है। माना आज दुनिया में लोग ईर्ष्या करते हैं तो क्या उल्टा सीधा बोलते हैं, निंदा करते हैं। तो जहां ईर्ष्या है, जेलसी है, वहां निंदा जरूर हुए। अब लोग मेरे भाग्य से अगर ईर्ष्या करेंगे तो उल्टा सीधा तो जरूर बोलेंगे, तो भी हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दुनिया को तो मालूम है कि व्यक्ति कैसा है। मनुष्य पहचाना जाता है उसके व्यवहार से। व्यवहार अगर ठीक है, हमारी व्यवहार शुद्धि है, तो कोई कितनी भी निंदा करे कोई बिल करेगा नहीं करेगा कि नहीं ये व्यक्ति बहुत अच्छा है, नियम से चलता है, कायदे से चलता है। तो मेन बात है हमें किसी की ईर्ष्या की परवाह नहीं करनी है कि वो क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है, क्योंकि जो भाग्य मैंने प्राप्त किया, कैसे प्राप्त किया? कर्म से। इसीलिए कई बार लोग कहते हैं ना, भाई उसके कर्म की हाथों की रेखा ऐसी है। हाथों की रेखा की बात नहीं है, जिस हाथ से मैंने जो कर्म किया, अच्छा कर्म किया, उससे मुझे प्रारब्ध मिलता है। ये हाथों की रेखा से प्रारब्ध मिलता है ऐसा नहीं है, लेकिन जिस हाथों से मैंने अच्छा कर्म किया उसी से मुझे श्रेष्ठ भाग्य मिला। अब मैंने कर्म किया और मुझे भाग्य मिला, तो मेरे कर्मों को चेंज करने की ताकत किसमें है? किसी के निंदा करने से क्या मेरे कर्म बदली हो जाएंगे? कभी नहीं होंगे। इसीलिए मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमेशा अच्छा कर्म करते जाओ। जितना अच्छा कर्म करेंगे आपे ही लोग उसके मुंह में कहेंगे तुम किसके लिए बोल रहा है, वो हमेशा इतना अच्छा कर्म करते हैं और वो अच्छे कर्म से उसने भाग्य को प्राप्त किया, तुम क्यों ईर्ष्या करते, कहेंगे कि नहीं कहेंगे? इसीलिए अगर हमें ईर्ष्या नहीं है बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर कोई हमसे ईर्ष्या करता है तो भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके निंदा करने से मेरा भाग्य परिवर्तन होने वाला नहीं। ये समझ लो। भाग्य परिवर्तन तब होता है जब मैं बुरा कर्म करूं।
और मैं बुरा कर्म करने, करती कैसे हूँ कि जब मान लो किसी ने ईर्ष्या की, उसने निंदा की, निंदा करके किसी के आगे तो निंदा की, अब वो निंदा कर जिसके आगे किया वो व्यक्ति आकर मुझे सुनाता है, क्योंकि वही सुनाएगा। वो आकर के जब सुनाता है कि फलाना व्यक्ति आपके बारे में ऐसा ऐसा बोल रहा था, अब उस समय जो गुस्सा आता है और गुस्सा में आकर के मैंने निंदा करना शुरू कर दी, अरे हम भी जानते उसको कैसा है, हमने निंदा करना, तो ये अच्छा कर्म हुआ ये बुरा कर्म हुआ? बुरा कर्म हुआ। अब ये जो ग्लानि करना चालू किया, निंदा करना चालू किया, ये जो बुरा कर्म किया, उसी से मेरा भाग्य परिवर्तन जरूर होगा। उसके बोलने से नहीं होगा, लेकिन मेरे उल्टे कर्म से जरूर होगा। इसीलिए आपको ईर्ष्या नहीं है, बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर कोई आपसे ईर्ष्या करके उल्टा सीधा तो भी चिंता करने की जरूरत नहीं। तीसरा व्यक्ति जब आकर के सुनाता भी है तो भी आप निश्चिंत रहो, यही उसको दुआ दो, उसको भगवान सद्बुद्धि दे, बस उसको भगवान सद्बुद्धि दे। जब हम अच्छा बोलेंगे तो अपने आप सारी बात पलट जाएगी। इसीलिए भगवान कहते ईर्ष्या से परे, कन्फ्रंटेशन में नहीं जाओ, द्वंद्वों से अतीत, द्वंद्वों से दूर रहो। सफलता असफलता में अभिमान नहीं आना चाहिए, समान रहो और ऐसे संग दोष से दूर रहो जो आपको उल्टी सीधी बातें सुनाते हैं, ऐसे संग से दूर रहो। लालच में नहीं आओ, आसक्ति से परे रहो, अभिमान से मुक्त, जितना हो सके अभिमान से अपने आप को मुक्त रहो। जिसकी बुद्धि ज्ञान में स्थिर है, ज्ञान को उस समय अप्लाई करो, ज्ञान में स्थिर है, इंटरनल सेटिस्फेक्शन है, और यज्ञ के लिए, आत्मशुद्धि के लिए ही जो कर्म करता है, उसके पूर्व विकर्म भी दग्ध हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। ये है कर्म की गुह्य गति जो भगवान ने अर्जुन को सुनाई। और लास्ट में चौथे अध्याय के अंत में भगवान कहते हैं कि अर्जुन का सबसे बड़ा सवाल है कि सभी यज्ञ में श्रेष्ठ यज्ञ कौन सा है, तो भगवान कहते हैं अर्जुन, सर्व यज्ञ से ज्ञान यज्ञ अति श्रेष्ठ और कल्याणकारी है। ज्ञान यज्ञ, और ये ज्ञान यज्ञ ही तो चल रहा है। इतना दिनों से हमारा जो ये ऑनलाइन चल रहा है, क्या चल रहा है? यही तो ज्ञान यज्ञ है। तो ये ज्ञान यज्ञ अति श्रेष्ठ परम कल्याणकारी है, क्योंकि महान पापात्मा भी ज्ञान नैया द्वारा संसार सागर से पार कर देती है। जब मनुष्य जीवन में भी ज्ञान आता है तो उससे महान पाप आत्माएँ भी संसार सागर से पार हो जाती है। जिस प्रकार अग्नि ईंधन को, माना पेट्रोल को खत्म कर देती है, जला देती है, कोई भी ऐसी चीज है तो उसको जला देती है, वैसे ज्ञान भी विकर्मों को समाप्त कर देती, भस्म कर देती। और सर्व विकर्म एवं साधनों की आसक्ति और मोह को समाप्त कर ज्ञान और योग की परिपक्व अवस्था से आत्मा शुद्ध और पवित्र बन जाती है। इसीलिए भगवान कहते हैं ज्ञान यज्ञ के आधार से आत्मशुद्धि करो। जितना ज्ञान अर्थात समझ को अप्लाई करते जाएँगे जीवन के अंदर, तभी मनुष्य आत्मा का उद्धार होता है, उसका कल्याण होता है। तो ये भगवान ने चौथे अध्याय में एक तो अपने विषय में बताया कि भगवान परमात्मा कौन है और कैसे आते हैं संसार में गीता ज्ञान देने के लिए, और कर्म की गुह्य गति स्पष्ट की, और सभी यज्ञ में श्रेष्ठ यज्ञ कैसे ज्ञान यज्ञ है। तो ये तीन बात, क्योंकि उसी से ही हमारा कल्याण होता है। तो ये मुख्य बात आज के चौथे अध्याय में हम सभी ने सुनी, और आगे परसों अभी सुनेंगे, सत्र आगे के सत्र में सुनेंगे कि पांचवा अध्याय में भगवान क्या कहते हैं। बाकी अभी थोड़ी देर के लिए मेडिटेशन करके हम समाप्त करें। ओम शांति।
कहाँ मिलेगा बाबा ऐसा सतयुग में तेरा प्यार हो, सतयुग में तेरा प्यार। कहाँ मिलेगा बाबा ऐसा सतयुग में तेरा प्यार हो, सतयुग में तेरा प्यार।
भले हीरों के महलों में होंगे, भले हीरों के महलों में होंगे, सुख के अति भरमार हो। कहाँ मिलेगा तेरा प्यार बाबा, कहाँ मिलेगा तेरा प्यार। कौन सुनाएगा मुरली वहाँ, बाबा बिना दिल लगेगा कहाँ। कौन सुनाएगा मुरली वहाँ, बाबा बिना दिल लगेगा कहाँ। कौन करेगा तेरे सिवा बाबा, कौन करेगा तेरे सिवा बाबा, रोज हमें श्रृंगार हो। कहाँ मिलेगा तेरा प्यार बाबा, कहाँ मिलेगा तेरा प्यार। अभी तो बाहों में झुलाते हो, पलकों पे अपने बिठाते हो, ज्ञान रत्न से सजाते हो, मीठे मीठे बोल सुनाते हो।